दोस्तों मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि आपने mister Bean the animated series cartoon के सभी एपिसोड्स को नहीं देखे होंगे। ये कार्टून इंडिया के सबसे पॉपुलर कार्टून्स में से एक था जिसे हम कार्टून नेटवर्क और पोगो पर देखा करते थे। मैं आपको बता दूं कि इसके करीब एक सौ तीस एपिसोड्स रिलीज किए गए थे, जिसमें हर एक एपिसोड करीब ग्यारह मिनट तक बड़ा था। अब ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपने इसके हर एक एपिसोड को देखा होगा, और यही इसकी सबसे खास बात थी। देखो, इतने वाइड रेंज ऑफ एपिसोड्स के होने की वजह से मुझे हर दिन ऐसा लगता था जैसे कोई नया एपिसोड देख रहा हूं। और तो और इसका एनिमेशन भी इतना अट्रैक्टिव था कि आप एक ही एपिसोड को दस बार देख सकते थे। अब सबसे पहली बार mr bean के कैरेक्टर को साल नाइनटीन एटी नाइन के इंग्लैंड में इंट्रोड्यूस किया गया था। एक ही झटके में यह कैरेक्टर क्रेजी तरीके से पॉपुलर हो गया और साल नाइनटीन नाइंटी में mr bean की ऑफिशियल सीरीज रिलीज हुई। अब क्या आप यकीन करेंगे कि इस ओरिजिनल mr bean series के केवल दो सीजन्स और पंद्रह ही एपिसोड रिलीज हुए थे, लेकिन इसके बाद भी ये इतना बड़ा सक्सेस हुआ कि आज पूरी दुनिया इसे जानती है। mr bean की सबसे खास बात यह थी कि इसमें कोई भी फनी डायलॉग्स नहीं थे। इस सीरीज के एक्टर Rowan Atkinson ने केवल प्योर एक्टिंग से लोगों को हंसाया था। अब जैसा कि मैंने कहा कि ये सीरीज इतना ज्यादा पॉपुलर हो गया था कि पूछिए मत। साल दो हज़ार दो में टाइगर एस्पेक्ट प्रोडक्शंस ने mr bean की पॉपुलैरिटी का पूरा फायदा उठाने का प्लान बनाया। उन्होंने ऑफिशियली इसकी एनिमेटेड सीरीज रिलीज की। ये सीरीज करीब करीब पांच सीजन्स तक चली और फाइनली साल दो हज़ार उन्नीस में इसका फाइनल एपिसोड रिलीज किया गया। अब आज तक इस सीरीज को एक सौ नब्बे से भी ज्यादा कंट्रीज में एयर किया जा चुका है और सिर्फ बच्चे ही नहीं बल्कि बड़े और बूढ़े तक इस कॉमेडी सीरीज को साथ बैठकर देख सकते हैं। mr bean एक बहुत ही सिंपल कार्टून है जिसकी पूरी स्टोरी एक मेन कैरेक्टर की पर्सनैलिटी बीन के अराउंड ही रिवॉल्व करती है। अब mr bean एक फनी और अजीब कैरेक्टर है जिसे अपने बच्चों जैसे बिहेवियर के लिए जाना जाता है। उसके किसी भी चीज को करने के लिए आदत अलग है और वो दुनिया को अपने अलग पर्सपेक्टिव से देखता है। अब mr bean हमेशा ही किसी फनी सिचुएशन में फंस जाता है, लेकिन वो भी उसकी खुद की अजीब हरकतों की वजह से ही होती है। यह कैरेक्टर बहुत ही कम बोलता है, लेकिन उसके एक्शंस और एक्सप्रेशन से ही ऑडियंस को ये पता चल जाता था कि वो कौन से इमोशन या फिर थॉट को एक्सप्रेस करना चाहता था। अब शैतान नेचर होने के बाद भी mr bean दिल का बहुत ही साफ है। एपिसोड्स में आपने अक्सर ही उसे दूसरों की मदद करते हुए देखा होगा। अब जरा सोचिए कि ये कॉमेडी सीरीज इतनी हिट और पॉपुलर है कि आज तीस साल के बाद भी कोई दूसरी सीरीज का कैरेक्टर्स की कॉमेडी के क्लोज भी नहीं आ पाया है और मुझे नहीं लगता कि कोई फ्यूचर में भी आ पाएगा। अब एक बहुत ही अच्छा एपिसोड मुझे याद है जिसमें mr bean को अपने पुराने स्टोर रूम में एक बच्चे का खिलौना मिल जाता है। इस खिलौने में एक पजल और इसके साथ ही एक खजाने का नक्शा भी होता है जिसे उस बच्चे ने बनाया हुआ होता है। mr bean उस नक्शे को फॉलो करते हुए एक और नक्शे पर पहुंचता है और फिर उस अगले नक्शे में एक दूसरे ही किसी कंट्री का मैप होता है। अब mr bean हवाई जहाज में बैठकर जा ही रहा होता है कि उसे ऊपर से सेम उसी नक्शे में बना आइलैंड वहीं उसके शहर में दिखाई देता है। उसके बाद बीन लिपस्टिक अपने चेहरे पर लगाकर प्लेन को रुकवाता है मतलब ना कोई वल्गैरिटी और ना ही किसी तरह का slapstick comedy. Mister Bean proper story को फॉलो करते हुए कॉमेडी के एलिमेंट्स को प्रोड्यूस कर लेता था। अब जब फाइनली बीन को जमीन के अंदर वो खजाना मिलता है तो उसमें बस एक चाबी होती है जो खिलौने में ही मिले एक बक्से की होती है और उस बक्से में पजल का आखिरी पीस होता है जिससे कि वो पजल कंप्लीट हो पाता है। अब एक चिल्ड्रंस कार्टून होने के बाद भी शो के राइटर्स ने हर एपिसोड को एक बहुत ही अच्छी स्टोरी के साथ लिखा था। अब इस सीरीज ने कुछ टॉप अवार्ड्स भी जीते हैं, जैसे कि बाफ्टा चिल्ड्रंस अवार्ड और इंटरनेशनल एमी किड्स अवार्ड। अपने पंद्रह साल से भी ज्यादा बड़े रिलीज पीरियड में इस कार्टून शो ने रेगुलर के अलावा स्पेशल एपिसोड्स भी निकाले थे, जैसे कि क्रिसमस, हैलोवीन और वैलेंटाइंस डे स्पेशल। ये कार्टून इतना हिट हुआ था कि इसके बहुत से मर्चेंडाइज, टॉयज और कपड़े दुनिया भर में बेचे गए थे और केवल इसके बूते ही सीरीज ने करोड़ों रुपए कमाए थे। इसकी एक और खासियत थी इसके साइड कैरेक्टर्स। अब आखिर कौन उस बुढ़ी औरत और उस एक आंख वाले बिल्ली को भूल सकता है? और सबसे बड़ा कैरेक्टर mr bean का टेडी बियर। टेडी के बिना हर एपिसोड अधूरा था और तो और लगभग हर एपिसोड में एक नया कैरेक्टर जरूर इंट्रोड्यूस किया जाता था जो स्टोरी को और ज्यादा इंटरेस्टिंग बना देता था। इसी के साथ mr bean का सबसे यूनिक कैरेक्टर उसका वो ग्रीन कलर का कार भी था जो अपने आप में बहुत ही इंटरेस्टिंग था। अब ये जो कार है ना, ये mr bean के सीरीज और एनिमेटेड सीरीज में यूं ही नहीं डाला गया था, बल्कि इसके पीछे भी एक कहानी है। दरअसल इस कार का आइडिया mr bean के कैरेक्टर को प्ले करने वाले एक्टर Rowan Atkinson के खुद के कार से लिया गया था, जो थी classic nineteen seventy two British Leyland Mini thousand. अब इस कार के भी बहुत सारे फायदे थे। इस कार को mr bean इसके छत पे बैठकर भी चला सकते थे, जुगाड़ से ही सही पर बैठकर चला सकते थे। और इसको लॉक करने के लिए इसमें mr bean एक कुंडी और ताला लगाते थे, जो यार सच में बहुत ही स्टूपिड और फनी था। इसी के साथ एनिमेटेड सीरीज में mr bean की एक गर्लफ्रेंड भी दिखाई गई थी, जो कि कुछ ही सिलेक्टेड एपिसोड्स में आई थी। इस कैरेक्टर का नाम Irma Gobb था और इसे काइंड ऑफ mr bean की एक गर्लफ्रेंड की तरह दिखाया जाता है। बट देखो यार, अपना mr bean होता है सख्त लौंडा और इन दोनों के बीच के रोमांस कम कॉमेडिक सीन्स को कौन ही भूल सकता है, मगर ओरिजिनल सीरीज में ऐसा कोई कैरेक्टर नहीं दिखाया जाता। अब देखो, mr bean के इस कार्टून के इतने ज्यादा पॉपुलर होने का एक और बड़ा कारण था उसका कुछ ना बोलना। mr bean लगभग कुछ भी नहीं बोलता था। अब केवल उसके बॉडी मूवमेंट्स और फेशियल एक्सप्रेशंस ही इतने अच्छे होते थे जो हमें हमारे बचपन की हरकतें याद करवाते थे। टेडी के साथ बात करना आखिर कौन भूल सकता है। अब देखो, बचपन में ऐसा कौन सा बच्चा होगा जो ऐसे अपने गुड्डे गुड़ियों से बात नहीं करता होगा। फनी और ब्यूटीफुल होने के साथ ये बहुत सारे पॉजिटिव मैसेजेस देने में भी कामयाब हुआ था। अब शायद इंडिया में कोई होगा जिसने पोगो चैनल पर इस कार्टून को नहीं देखा होगा। स्पेशली इसका वो शुरुआती थीम सॉन्ग तो आज भी कहीं ना कहीं मेरे दिमाग में प्ले होने लगता है।
अब सबसे बड़ा सवाल आता है कि आखिर क्यों इतने सक्सेसफुल शो को साल दो हज़ार उन्नीस में प्रोड्यूस करना बंद कर दिया गया। वेल, मेरे ख्याल में सबसे बड़ा और सबसे मेन रीजन ये है कि शो के क्रिएटर्स खराब कंटेंट बना के सीरीज को अनपॉपुलर नहीं बनाना चाहते थे। उन्हें लगा होगा कि जितनी क्रिएटिविटी mr bean के साथ दिखाई जा सकती थी उन्होंने उसे दिखा दिया था। अब देखो, वैसे भी किसी सीरीज के लिए लगातार हर साल अच्छे एपिसोड्स को रिलीज करना बहुत ही मुश्किल होता है। कहीं ना कहीं एक पॉइंट आया होगा जब ऑडियंस भी mr bean को देख देख कर थक गए होंगे। अब ये भी पॉसिबल है कि इतने सालों तक सक्सेसफुली रन करने के बाद शो के क्रिएटर्स अब किसी नए और एक्साइटिंग चीज की तरफ मूव ऑन करना चाहते थे। अब सवाल ये भी आता है कि mr bean को इंडिया के कार्टून चैनल्स पर क्यों नहीं दिखाया जाता। वेल, इसका सिंपल सा जवाब मैं आपको कई वीडियोस में बता चुका हूं, लोकल कार्टून्स। गवर्नमेंट चाहती है कि इंडिया ज्यादा से ज्यादा लोकल चीजों को देखे और उसे ही सपोर्ट करे, और ये चीज कार्टून्स पर बहुत ही जोरों शोरों से लागू होती है। अब दोस्तों, आज के समय में आप कोई भी कार्टून चैनल खोलकर देख लीजिए, पोकेमॉन, डोरेमोन और शिनचैन के अलावा हर एक कार्टून आपको लोकल इंडियन मेड कार्टून ही देखने को मिलेंगे। अब मुझे सीरियसली लगता है कि नई जनरेशन mr bean के इस कार्टून को मिस करके बहुत बड़ी चीज मिस कर रही होगी। हमने पहले ही इस कार्टून के पूरे मजे ले लिए हैं। सच कहूं तो आज भी यूट्यूब पर मैं इसके एपिसोड्स को देख लिया करता हूं। खैर, यहाँ आपको क्या लगता है, क्या ये कार्टून इंडियन कार्टून चैनल्स पर वापसी करेगी, हाँ या नहीं? मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना। और क्या mr bean का ये कार्टून आपका भी फेवरेट था? अगर फेवरेट था तो इस वीडियो को लाइक करके जाना। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट एपिसोड के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।